हरी कृष्णा, हेरा पंचमी के आप सभी भक्तों को बहुत बहुत बधाई हो हेरा पंचमी भगवान जगननात के रथ्यात्रा का एक बहुत महत्वपून अंगय रथ्यात्रा सुरू होने के पाँचवे दिन हेरा पंचमी का उस्व मनाया जाता है यहेरा पंचमी कहीं कहीं होराव के बेनाम से जाना जाता है पंचमी यानि पांचवा दिन मानेता है कि भगवान जगनात प्रियात्रा आत्या सुरू करने के पांचवे दिन देवी लक्षमी की यात्रा सुरू होती है लोग प्रिय मानिता यह है कि भगवान जगनात ने अपनी पत्नी लक्ष्मी देवी से वादा किया था कि वह अगले दिन लौट आएंगे पर उन्होंने वादा करके भूल गये अब माता लक्ष्मी इंतजार करते करते हर दिन इंतजार करते थी कि जगनात अब आ जाएंगे अब आ जाएंगे पर ये क्या जगनात तो भूल गये पांस देन प्रतिक्षा करते करते हो गया तभी माता लक्ष्मी को गुस्सा आया बहुत नाराज हुई और उन्होंने तुरंट सेवकों से आदेश दिया कि जाओ मेरे पालकी तयार करो और मैं गुणीचा मंदिर जाओंगी जगनात को लेने हैं तब क्या होता है पालकी सुन्दर ढंग से सजाया जाता है लक्ष्मी देवी का और उनके साथ उनके सेवक लोग धूलक, म्रिदंग, नगाडे सब लेकर बड़े आराम के साथ लक्ष्मी देवी का जयकारा करते हुए आगे बढ़ते हैं गुणीचा मंदिर के लिए गुणीचा मंदिर के पास अंदर में वो लोग प्रवेस करते हैं प्रवेस करने के बाग देखते हैं तुरं तिक पांडा जाता है जगनाजी का जो सेवक रहते हैं वो जाते हैं जगनाजी को बोलने हैं जगनात जी अरे लक्षमी देवी आ रही है पूरी सेनिक के उसाथ अपने सेवकों के साथ डोल मिर्दंग के साथ थोड़ी नाराज प्रतीत हो रही हैं तभी जगनात को याद आता है अरे मैंने तो वादा किया था लक्षमी से मैं एक दिन में लोट कराऊंगा अब तो हो जाती है और उनसे बोलती है अब चलिए अब आप एक दिन बोल करके आये थे यहां प्रतिक्षा करते हैं वह पास दिन निकल गया अब आप वापस चलिए जगनात बोलते हैं मैं कुछी दिनों में लोट आऊंगा उन्हें गर्भग्र में पांडा लोग लेके जाते हैं और उन्हें सनमाती माला पैनाते हैं और वादे के तोर पे वह बोलते हैं कि महां लक्ष्मी बोलती हैं वाप चलिए फिर जब वो बाहर निकलती हैं थोड़ी नाराज होकर जगना जब नहीं जाते तो उन्हें दही अर्पित किया जाता है तभी लक्ष्मी जी को बहुत क्र जाती है अपने सेवों को से कहती है कि रत को करतों तो दो यह परंपरा है लक्षमी दिवी रत का कुछ हिस्सा थोड़ा सा तोड़ देती हैं कि तो क्या होता इधर जगरनाथ के सेवक और इधर लक्ष्मी जी के सेवक दोनों मिलकर आपस में जगड़ा करने लगते हैं उन लोग में लड़ाई होने लगता है और वो लड़ाई उन लोग का आगे बढ़ जाता है इस तरह से वो कुछ समय बाद हेरा गोरी सहा नाम के रास्ते से वापस निकल जाती है नाराज़गी जदाते हुए अब माता वापस निकल के अपने घर को चले जाते हैं इस तरह से हेरा पंचिमी मनाया जाता है तो जगरनात को फिर याद आता है तो जगरनात फिर कुछ दिनों के बाद साथ दिन के बाद में वापस अपने घर आते हैं जब वहाँ जगरनात जाते हैं तो लक्षमी देवी तो नाराज रहती हैं, घर के सारे द्वार को बंद कर देती हैं, और भगवान जगरनात को आने नहीं देती हैं, फिर से जगरनात के और लक्षमी देवी के सेवकों में हातावाई हो जाता है, और प्रेम के नोग जोक में कुछ गालियां दे जाती हैं, य प्रवेश करते हैं लक्षमीदी अंदर लेके जाती हैं यही हेरा पंचिमी की सुन्दर कथा है आप सब भी स्रवन करिए और भक्तों को भी समण कराइए हरे क्रश्णा जै जगन्नात